रचना कार्यक्रम के दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पंकज और आज के इस कार्यक्रम में आप सभी से रूबरू होने जा रही हैं। शब्द बुनती हैं, रंग चुनती हैं, अदाकारी, पेशकारी जिसकी दुनिया सुनती है, कलाकारी के पंखों से छू लिया क्षितिज, बहुआयामी प्रतिभा का नाम डॉक्टर वीना विज। दक्ष लेखिका, पारंगत चित्रकार, कुशल अदाकारा, सफल महिला नेत्री, कुल मिलाकर बहुमुखी प्रतिभा की प्रतिमूर्ति हैं डॉक्टर वीना विज उदित। लाहौर की माटी में जन्मी, विभाजन के पश्चात मध्य प्रदेश की सौंधी धरती में पली बढ़ी, पंजाब की पावन धरती की बहू बनी और पति के साथ कश्मीर की वादियों में निखरती चली गई। जबलपुर विश्वविद्यालय की स्वर्ण पदक विजेता, गणतंत्र दिवस परेड में मध्य प्रदेश की प्रतिनिधि बेस्ट एनसीसी अंडर ऑफिसर रह चुकी डॉक्टर वीना विज बचपन से ही नृत्य नाट्य में पारंगत रही हैं। आप तूलिका से कैनवस को रंगती रही हैं और कला के प्रत्येक क्षेत्र में अपनी प्रतिभा साबित कर चुकी हैं। आप 1980 में Doordarshan और आकाशवाणी जालंधर से जुड़ी और इसी कड़ी में हिंदी व पंजाबी के लगभग 100 नाटकों, धारावाहिकों और छह फिल्मों में सन 2000 तक अभिनय करती रही हैं। आपके पति श्री रविंद्र कुमार विज कश्मीर में बिजनेसमैन हैं। दो पुत्र रोहित और मोहित इंजीनियर हैं तथा पुत्री स्वाति बीसीए, एमबीए प्रशिक्षित हैं। आप सफल गृहस्थ संचालन के साथ साथ महिला काव्य मंच की उपाध्यक्षा की भूमिका सक्रियता से निभा रही हैं। हिंदी, पंजाबी, उर्दू और अंग्रेज़ी चारों भाषाओं में लेखन हेतु ढेरों इनाम प्राप्त कर चुकी हैं। आपकी प्रमुख प्रकाशित कृतियां हैं सन्नाटों के पहरेदार, पिघलती शिला, कदम जिंदगी के, तुरपाई और अन्य कहानियाँ, दरीचों से झांकती धूप, मोह के धागे, सुरमई कहानियाँ, छुटपुट अफसाने, भूले बिसरे और प्रकाशनाधीन आत्मकथा आईना और अक्स।
पुरस्कारों की बात करें तो 2007 में कहानी संग्रह पिघलती शिला को ऑथर्स गिल्ड ऑफ इंडिया द्वारा सर्वोत्तम कहानी संग्रह घोषित किया जा चुका है। डॉक्टर वीना जी को साहित्य सर्वोदय की उपाधि प्राप्त है। अब समय समय पर विभिन्न संस्थाओं, सर्वभाषा संस्कृति समन्वय समिति द्वारा सम्मान प्राप्त कर चुकी हैं। सन 2018 में पंजाब कला साहित्य अकादमी द्वारा आधा जहान सम्मान तथा विद्या वाचस्पति संस्था द्वारा विशेष पुरस्कार अर्जित कर चुकी हैं और विभिन्न राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से जुड़कर आभासी पटल पर सतत सक्रिय बनी हुई हैं। तो बहुत स्वागत है आपका माननीय डॉक्टर वीना विज जी। सबसे पहले हमारे दर्शक आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपके जीवन का वह पहला क्षण, वह पहली घटना जब आपने अपने अंदर छिपी हुई कलाकार को पहचाना।
जब मैं नाइन्थ क्लास में थी तो पहली कलाकार तो मुझे लगा था मैं एक चित्रकार ही बनूँगी और पेंटिंग्स करूँगी, क्योंकि मैंने कुछ ड्राइंग्स करी और मुझे अपने आप को लगा कि मैं बहुत सुंदर ड्राइंग कर रही हूँ। तो मैंने अब तूलिका को उठा लिया और कैनवस रंगने शुरू कर दिए। और ये जो कलाकार की भावना है ये अंदर आ गई कि मैंने कुछ रंगना है। तो हम उन दिनों में कार्ड होते हैं विश करने के लिए एक दूसरे को, सहेलियों को, बर्थडे कार्ड हो गए या एनिवर्सरी कार्ड हो गए, तो या मैं तुम्हें याद कर रही हूँ, सहेलियों को मिस करना, वो उम्र ऐसी होती है, तो वो बनाने शुरू किए।
जी, जैसे बर्थडे कार्ड जी। बिल्कुल। हाँ जी। जी।
फिर हमने पीपल के पत्तों को सुखाना शुरू किया, उनको उसके ऊपर कलाकारी कला कल मतलब रंगों से उसको सजाना शुरू किया और सहे चिपका के सहेलियों को देना शुरू किया।
क्या बात है। जी।
तो मुझे तो लगा था कि मैं एक कलाकार ही बन जाऊंगी और अच्छी पेंटर बनूंगी। और नानक सिंह की पेंटिंग्स को देखती थी जो कि हिमाचल के जंगलों में बैठ के जिन्होंने अपना घर बनाया हुआ था, और उनकी पेंटिंग्स को देख के मैं बहुत खुश होती थी कि मैं भी यही बनने वाली हूँ।
जी। जी।
ये नहीं पता था कि जीवन कुछ और मेरे लिए रास्ते सोच के बैठा है। यहाँ पे तो बड़ी राहें हैं, किस राह गुजर पे आप निकल पड़े पता ही नहीं कब कौन सी करवट आ गई। तो कला का तूलिका को हाथ में पकड़े पकड़े आगे बढ़ती गई। और मैं जब कॉलेज चली गई तो मैं Jabalpur college home home science college Jabalpur में पढ़ती थी, तो वहाँ पे कलाकारी का ही काम करती थी, पर मेरा चुपचाप लिखना भी चलता था।
जी।
मैं अपनी डायरी में एक बड़ी सी डायरी रखी थी, उसमें कहानियाँ और कुछ कविताएं लिखती रहती थी, पर वो किसी को पता नहीं था कि मैं लिख भी रही हूँ।
जी।
वो मेरे अंदर अपने आप चल रहा था, एक बवंडर उठता था और कागज़ पर आ जाता था।
जी। जी। तो डॉक्टर साहिबा, आपके कहने का अभिप्राय ये कि आप सबसे पहले तूलिका उठाकर कला के सफ़र पर चल निकली। तो उसके बाद हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि आपके जीवन का कौन सा ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिसने तूलिका को कलम की तरफ मोड़ दिया?
जी हाँ, तूलिका तो अब कॉलेज में जाके मैंने कार्ड्स बनाए तो वो तो अच्छा लगता था सबको, पर आ, साथ ही साथ मेरी कलम भी चल रही थी, क्यों कलम का सफ़र जारी था और जो मेरे हृदय में उद्गार आते थे उन्हें मैं उकेरी जा रही थी एक डायरी में। उस डायरी में कविताएं भी थी और कहानियाँ भी थी। तो हमारी head of the Hindi department जो थी वहाँ पर जबलपुर कॉलेज में, तो उन्होंने कहा आप हमारी मैगज़ीन में लिखिए। तो जब मैंने लिखा तो उन्हें बहुत पसंद आया। तो इस तरह से लेखन का सफ़र जो है कॉलेज से स्टार्ट हो गया।
जी। डॉक्टर वीणा जब लिखती हैं तो शब्दों का वो सफ़र ज़हन से कागज़ तक की यात्रा कैसे तय करता है? कैसा माहौल चाहती हैं आप?
जब कोई विचार उठते हैं, अनुभूतियाँ जागृत होती हैं, तो अभिव्यक्त होने के लिए वो समय नहीं देखती।
जी। जी। जी।
कोई भी कवित्री होएगी या कोई भी साहित्यकार है जो लेखन से वाबस्ता है, तो उसको ये होता है कि जिस वक्त मेरा विचार आया है मैं इसको ले तुरंत लिख दूँ।
तुरंत लिख दूँ। जी।
अब ये होता है कि कभी कोई विचार आया तो अखबार ही पास में पड़ी है, तो पेन तो मेरे पास मोस्ट ऑफ the time होता ही है कि मेरे पर्स में होता है, कहीं मैं जा रही हूँ, सफ़र कर रही हूँ, या कोई रसीद किसी चीज़ की पड़ी पास में, उस पर विचार लिख लिए थोड़े से, क्योंकि इस समय उठा है विचार, ज्वार आया है उसमें।
जी। तो सफ़र की बात की आपने कि आप सफ़र कर रही हैं तो लिख रही हैं, तो आपकी तूलिका से कलम तक का सफ़र तो हमने जान लिया और जितना मैं आपके बारे में जानती हूँ, आप लाहौर में जन्मी, मध्य प्रदेश में पली बढ़ी, उसके बाद जालंधर में बहू बनकर आई, फिर अपने पतिदेव के साथ कश्मीर की हसीन वादियों में विचरती रही और अपने बेटों के साथ विदेश में जाकर समय बिताती हैं। तो डॉक्टर साहिबा, विभिन्न स्थानों की आबो हवा ने आपकी लेखनी और आपकी सोच को कितना प्रभावित किया? जी।
बहुत प्यारा प्रश्न पूछा है आपने कि वाकई मैं बहुत जगह जाती हूँ और लेखनी भी प्रभावित होती है।
जी। बिल्कुल होती।
जहाँ सफ़र में है तो वहाँ पर जहाँ जिस अंचल में मैं पहुँचती हूँ उस अंचल का भी असर पड़ता है उसके ऊपर। कश्मीर जाती हूँ तो मेरी कहानियों में कश्मीर झलकता है, वहाँ की कहानियाँ लिखती हूँ कश्मीरी लड़कियों की, क्योंकि नारी के ऊपर जब आपने लिखना है और समस्याओं के ऊपर लिखना है, सामाजिक समस्याओं, क्योंकि साहित्यकार तो समाज का आईना है। तो मैं उन समस्याओं को जब देखती हूँ तो मेरी कलम चल पड़ती है अपने आप कि अब इन समस्याओं को मैंने अपनी कहानियों में डालना है। और सबसे ज़्यादा जो असर पड़ता है मेरे पर, वो हसीन वादियों में मेरी कविता जो है वो उस हसीन वादियों से पूरी भरी हुई है, क्योंकि इतने नज़ारे देखते हैं हम वहाँ पर जो कि हमें यहाँ समझ ही नहीं आते कि ऐसे हो भी सकते हैं।
जी।
प्रकृति ने हमें बहुत कुछ दिया है, वरेण्य, वरेण्य मीन्स श्रेष्ठ, श्रेष्ठ चीज़ें दी हैं हमें, और हमें कहा है कि आप इसको अनुभव करो, इसी इसको फिर जब आप अनुभव कर लेते हो तो उसको अभिव्यक्त होना ही पड़ता है, जबकि एक कवि उसको देखता है तो फिर काव्य प्रस्फुटित होना आरंभ हो जाता है।
बिल्कुल।
तो मेरी कहानियों में आपको मेरी तुरपाई कहानी बहुत चर्चा में रही, क्योंकि वो कहानी वहाँ की एक कश्मीरी लड़की की कहानी है।
डॉक्टर वीना जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी अब तक कुल कितनी प्रकाशित रचनाएं हैं?
जिनको किताबों में स्थान मिला है, किसी किसी में बीस कहानियाँ हैं तो किसी में बाईस कहानियाँ हैं, किसी में अठारह कहानियाँ हैं।
जी।
मेरी किताबों की पुस्तकें पुस्त किताबें हैं कहानियों की भी और कविताओं की भी, किसी में सौ से ऊपर कविताएं हैं तो किसी में सौ कविताएं हैं।
जी।
तो ये किताबें जो हैं वो मैं आपको दिखा सकती हूँ। तो जब मेरी पहली किताब छपी थी तो मुझे लगा था जैसे मेरे घर पहला, जैसे मेरे बेटे होने की मुझे खुशी हुई थी, वही खुशी मुझे इस किताब के छपने से हुई थी कि सन्नाटों के पहरेदार, इसकी इसमें मेरे जैसे सन्नाटे हट गए और वो पहरेदार हट गए और अंदर से बाहर आना शुरू हो गया सब कुछ, भावनाएं अभिव्यक्त होनी आरंभ हो गई तो सन्नाटे हट गए।
बिल्कुल। जी। जी।
तो सन्नाटे वैसे मैंने कश्मीर की वादियों के चीड़ के पेड़ लिए थे कि वहाँ वो सन्नाटों को संभाले रखते हैं, तो ये मेरी कल्पना थी।
जी। जी।
तो उन सन्नाटों के पहरेदारों को हटा के मैंने उनके बीच में से उनकी हर जो कृतियाँ हैं, जो हमें लगता है कि वो चुपचाप खड़े हैं, पर नहीं, उन वो भी कुछ सोचते हैं, इतनी दुनिया आ रही है जा रही है और हम वहीं के वहीं खड़े हैं।
जी।
दरिया भी आता है लांघता हुआ तो वो हिमालय की बर्फ़ को पिघालता लाता है और अपने में से ही ऐसे पत्थर लाता है कि वो शिवा का रूप ले लेते हैं, उसको लोग शिवलिंग बना लेते हैं। सो नदियाँ भी बोलती है, पर्वत भी बोलते हैं कि हम भी खड़े हैं तुम्हारे पहरे में, मैं हम भी झांकते हैं दरिया में, हम अपनी परछाइयाँ देखते हैं, पर हम उसको सानिध्य नहीं पा सकते।
जी। जी।
जी।
पर्वत कहते हैं हम दरिया का सानिध्य नहीं पा सकते, नदिया का, पर किंतु हम उसमें झांक लेते हैं, अपनी परछाई देख लेते हैं। तो ये जो भावनाएं हैं ये वो सन्नाटों के पहरेदार में आपको सब मिलेंगी, जीवन के सन्नाटे भी।
तो आपके कहने का अभिप्राय ये कि पेड़ बोलते हैं, पत्ते बोलते हैं, प्रकृति के कण-कण में कहीं न कहीं सृजन की वो प्रक्रिया चलती है और वही सृजन की पीड़ा आपकी पुस्तकों के ज़रिए पाठकों तक पहुंचती है। तो इसी के साथ मैं बहुत गर्व के साथ आपसे अगला प्रश्न करना चाहूँगी। जालंधर Doordarshan से आपका जुड़ाव और लगाव, एक लंबी यात्रा, तो इसके बारे में आप हमारे दर्शकों से अपना अनुभव साझा करें तो हमारी ये वार्ता और भी ज़्यादा दिलचस्प बन जाएगी।
जब मैं जलंधर से 1980 में जुड़ी हूँ तो घर की स्त्रियाँ नहीं जाती थी वहाँ पर, मतलब लड़कियाँ तो फिर भी दो चार वहाँ पे थीं, पर कोई किसी की पत्नी वहाँ नहीं जाती थी उस ज़माने में। तो वो अभी अभी बच्चा था हमारा Doordarshan, अभी इसने शायद चलना ही सीखा था, हाँ, क्योंकि उससे पहले Doordarshan अमृतसर से हम देखते थे और पाकिस्तान के प्रोग्राम देखते थे।
जी।
जैसे ही जलंधर में स्टार्ट हुआ तो मैं इसके साथ जुड़ गई। कैसे जुड़ी तो ये तो एक कहानी ऐसी है कि आप मेरी ज़िंदगी का रुख ही बदल दिया इसने। जिसने आपने कहा ना, पूछा मुझसे कि आपकी ज़िंदगी का सफ़र कलाकार से यहाँ कैसे आ गया, तो मैं साहित्यकार भी हूँ और कलाकार हूँ, कलाकार साहित्यकार हूँ, मैं दोनों को गर्व के साथ अपने साथ जोड़ती हूँ।
जी।
तो वो ये हुआ था कि मैं अपने बच्चों के स्कूल एपीजे स्कूल में पढ़ा रही थी, तो वहाँ एक क्लब लेना होता था, तो मैं डांस क्लब ले रही थी जो अलग क्लास थी, और वहाँ मैं जब डांस सिखा रही थी तो सुरेंद्र साहनी जी हमारे जलंधर Doordarshan के पहले जो संस्थापक थे, निर्देशक थे, वो वहाँ गए अपनी टीम लेके और उन्होंने प्रिंसिपल मिस्टर दुबे से पूछा कि ये कौन है, और ऐसा कुछ औरा था कि उन्होंने कहा कि मुझे इनकी इनको अपने Doordarshan में लाना है।
जानी मानी हस्ती।
तो मुझे फ़ोन आते थे कि हम Doordarshan से बोल रहे हैं, तो मैं डर के मारे रख देती थी कि उस वक़्त कि ये मोबाइल फ़ोन तो होते नहीं थे कि मुझे जलंधर Doordarshan से फ़ोन आ रहा है, पता नहीं क्यों आ रहा है।
जी। हम्म।
तो वो, वो हमें बार बार फ़ोन करते थे कि आप फ़ोन पे, फिर मुझे उन्होंने बताया कि हम आपको एक रोल करने के लिए बुला रहे हैं।
जी।
तो मैंने अपनी मदर इन लॉ से, सासू माँ से बात की, तो वो कहती है ना ना, हमारे घर की लड़कियाँ नहीं जाती टीवी पर, चुप करके बैठ गई है।
जी।
फिर मेरे पति आए, ये कश्मीर में बिजनेस था इनका, तो मैंने अपने पति रवि जी से बात की कि ऐसे मुझे फ़ोन आ रहे हैं, तो इन्होंने कहा चलो हम चलते हैं, वो क्या कहते हैं। मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इन्होंने ऐसे कहा। हम वहाँ गए और तो जाने से पहले मैंने पूछा कुछ कपड़े लाने हैं, तो उन्होंने कहा एक साड़ी लेके आइए। जब मैं वहाँ गई तो ये उन्होंने मेकअप हुआ और मैंने एक रोल किया, तो उन्होंने कट कहा और कहा मुबारक हो, आप आज से Doordarshan की कलाकार बन गई हैं।
क्या बात है।
मुझे कुछ समझ ही नहीं आया, ना मैंने कोई फॉर्म भरा, ना कोई मैंने इंटरव्यू दिया, तो मैं कलाकार बन गई।
ऑडिशन दिया। जी।
बोले आप कलाकार बन गई हैं क्योंकि आपने तो एक ही कट में ओके कर दिया।
हम्म।
तो मैं हैरान थी, पर यहाँ से मेरा टर्निंग पॉइंट शुरू हुआ लाइफ का। और रवि जी को वहाँ का माहौल इतना अच्छा और रिस्पेक्टेबल लगा कि कहने लगे Doordarshan में तो कोई ऐसी बात ही नहीं है, वहाँ तो सारे इतने आदर सत्कार से आपको बुलाते हैं और नारियों की भी, इनकी भी, लेडीज़ की भी बड़ी रिस्पेक्ट से बुलाया जाता है।
जी।
तो ये तो फालतू की बातें हैं बाहर जो कहते हैं, और मैं Doordarshan की कलाकार बन गई।
तो बहुआयामी सफलता आपने अर्जित की, आप महिला नेत्री हैं, अभिनेत्री हैं, अदाकारा हैं, चित्रकार हैं, लेखिका हैं। तो आपकी विभिन्न भूमिकाओं में से वह कौन सा रूप है जिसमें आप खुद को सबसे ज़्यादा सहज महसूस करती हैं? खुद को कौन से रूप से सबसे अधिक करीब मानती हैं?
वक्त वक्त की बातें हैं।
जी।
कोई समय था कि मुझे जब मैं Doordarshan पे काम आरंभ किया तो मेरे अंदर था नाटक करने की क्षमता, एक कला थी जो कि मैं थिएटर भी करती थी। आयाम थिएटर ग्रुप की मैं मेंबर थी और हमने बादल सरकार, मोहन राकेश और काफ़ी लोगों के हमने बहुत सारे नाटक किए।
जी। जी।
तो उन नाटकों में मुझे बहुत अच्छा लगता था। और फिर उसके बाद हमने नाटक किया शहीद आज़म भगत सिंह, जो एक स्टेज नाटक भी किया, मैंने टीवी प्ले भी किया और Doordarshan दिल्ली से नेशनल हुकअप के लिए भी मैंने किया और हर जगह मैं शहीद शहीद भगत सिंह की माँ बनी। और ये रोल मेरा बेस्ट रोल मुझे लगता था क्योंकि इसको मैंने बार बार निभाया। तो नाटक के लिए भी हम अमेरिका जा रहे थे तो आधे लोगों को मिला वीज़ा, आधे को नहीं मिला।
जी।
और अकबर का शो किया, दुल्ला भट्टी की माँ बनी, तो उसमें भी इतना वो गहराई वाला का किरदार था कि मुझे लगा था कि नाटक के लिए ये बहुत प्यारा है। तो उस समय मुझे नाटक बहुत अच्छा लग रहा था, Doordarshan अच्छा लग रहा था। आज मैं साहित्यकार बन के सब जगह जा रही हूँ और जो कोरोना टाइम आया उसने वेबिनार शुरू कर दिए हैं, तो मुझे और अंतर्राष्ट्रीय कलाकार बना दिया गया है, अंतर्राष्ट्रीय कवयित्री बन गई हूँ मैं, क्योंकि मेरे काव्य के वेबिनार्स बहुत ज़्यादा होने लग गए हैं और तरह तरह के वहाँ पर वेबिनार्स पे इंटरव्यू होते हैं। मुझे विशिष्ट अतिथि बना अतिथि बनाकर बहुत सारी स्टेट्स में, इस बार मैं नौ स्टेट्स में वहाँ अमेरिका में स्पेशल गेस्ट विशिष्ट अतिथि बनकर काव्य पाठ करती रही और मुझे जगह जगह पे तो विभिन्न संस्थाओं ने सम्मानित भी किया।
जी। तो डॉक्टर साहिबा, आपकी इस बहुआयामी सफलता का श्रेय यदि आपको किसी एक व्यक्ति को देना हो तो किसे देना चाहेंगे?
<laughs> जीवन में बहुत मुकाम आए और मुझे लगता है कि जब आप कुछ ख्वाहिश करते हैं या चाहते हैं तो कहते हैं ना सारी कायनात जुड़ जाती है उसमें आपका साथ देने को।
तो बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मुझे तो जगह जगह कहते हैं मेरा ऑरा बड़ा वो है, स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे हर जगह साथ ही मिला है।
स्ट्रॉन्ग है।
कॉलेज में जहाँ लोग तड़पते थे वहाँ मुझे हर जगह पे बुलाया जाता था और बार बार मेरा नाम लेते थे, तो हर प्राइज़ के समय भी नाम आता था, तो वहाँ भी सब ठीक था।
जी।
वहाँ की टीचरों को कहूँगी, फिर यहाँ मुझे सुरेंद्र साहनी जी ले आए, पर सबके पीछे तो आते हैं मेरे पति। अगर रवि जी या मतलब जिन्हें आर श्री आर के विज बोलते हैं, तो मेरे पति अगर वो मेरा साथ नहीं देते तो ना मैं Doordarshan जा पाती, ना मैं नाटकों में जा पाती।
बिल्कुल।
तो जो कहा जाता है कि पत्नी की सफलता के पीछे पति का ही हाथ है या पति की सफलता के पीछे पत्नी का हाथ होता है, तो ये तो ऐसी पहिए की गाड़ी है, तो मैं सारा श्रेय उनको देती हूँ।
बिल्कुल। बिल्कुल, वो बैकबोन है और उन्हीं की वजह से आप आज एक आइकन के रूप में, एक चमकते हुए सितारे के रूप में हम सभी के साथ गुफ्तगू कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो वीना जी, चलते-चलते हमारे दर्शकों के नाम कोई ऐसा संदेश जो उनके हृदय तल और मानस पटल को छू जाए और हमेशा हमेशा याद रहे।
संदेश तो यही है कि हम जब तक लिख रहे हैं, हमें वे पढ़ रहे हैं, हमारी समीक्षाएँ कर रहे हैं, प्रतिक्रियाएँ दे रहे हैं, तो उससे एक जागृ मैं जागृत अवस्था में रहती हूँ कि कुछ आएगा और वो मुझे बताएगा कि हाँ भाई आप ठीक रास्ते पे चल रही हैं।
जी। जी।
तो मैं तो ये कहूँगी कि जीवन में आप सो के सो मत जाओ, अगर अंदर कुछ है आपके तो आप करोगे, मेहनत करनी पड़ेगी बहुत, क्योंकि उसके बिना ये कुछ नहीं होगा। घर गृहस्थी को भी देखना है, बच्चे भी पालने हैं। मुझे फिल्मों के लिए बहुत ऑफ़र आए थे बम्बई से, और मेरे मामा जी भी आई एस जौहर थे तो वो फिल्मी लाइन में थे, मेरे संस्मरण हैं। आजकल मुझे हरीश नवल हैं, डॉक्टर हरीश नवल, वो कहते हैं आप संस्मरणों की रानी हैं, मतलब आप इतने अच्छे संस्मरण लिखती हैं कि वो लोगों की पहली चॉइस बन चुका है पढ़ना, कि पहले सब देखते हैं आपका संस्मरण कोई आया है, और वो मुझे कहते हैं कि आप तो उनकी रानी है।
जी। जी।
तो मेरे संस्मरण बहुत चल रहे हैं। तो मैं मतलब कि फिल्मों में भी नहीं गई, सिर्फ लेखन की तरफ उद्धृत हो गई, क्योंकि मुझे लगा मुझे लेखन की तरफ ही जाना है। तो यहाँ बैठ के भी मैं अपनी चाहे किताबें लिखती हूँ, और हमारा हमारी खुशनसीबी है कि हम आज के आभासी पटल पे आ गए हैं हम लोग, तो हम लोग कुछ भी जो बोलते हैं तो वो सबको सबको पहुंच जाता है।
जी। प्रसारित हो जाता है। जी।
मैंने काव्य की भी धाराएं शुरू करी थी Facebook पर कि हर कोई आठ आठ कविता लिखे आए, नई प्रतिभा को मैं जन्म देना चाहती हूँ कि नई प्रतिभा आए और आगे बढ़े, ये नहीं कि हम ही जो पुराने लोग हैं वो बैठे हैं और वही लिखी जा रहे हैं। नई प्रतिभाएं आए उनका मैं स्वागत करती हूँ।
जी।
महिला काव्य मंच के में भी मैं चाहती हूँ कि नई नई प्रतिभाएं आएँ और अपनी कविताएं सुनाएं, क्योंकि किताबों में फिर भी you know वो सो जाती हैं कविताएं, जब तक कोई खोलेगा नहीं उनको कैसे पढ़ेगा।
खोलेगा नहीं। जी।
पर अगर आप वेबिनार्स में बोलेंगे तो आपकी कविताएं सांस लेंगी, जिएंगी, लोगों तक पहुंचेंगी, आपके विचार लोगों तक पहुंचेंगे।
बिल्कुल।
तो मैं संदेश यही देती हूँ कि आप आगे आएँ और सब बच्चों को, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की है, अपने विचार व्यक्त करें और जो वो चाहते हैं वो करें जीवन में। अगर वो करेंगे तो तब मेहनत करें, ये नहीं सोचे कि हम सारी नींद भी ले लें और हम ये कुछ कुछ नाम भी कमा लें, ऐसे नहीं हो सकता है। मेहनत करनी पड़ती, कड़ी मेहनत करके आगे बढ़ना पड़ता है।
बिल्कुल।
शरीर के लिए भी अगर कोई रोग है तो आप उसको एक तरफ करते हो, उसको भूलते हो, तभी आगे बढ़ते हो।
जी।
तो मेरा यही संदेश है सबके लिए कि आप लोग आगे आइए और आगे बढ़िए और अपने भारत देश का नाम ऊपर करिए, अंतर्राष्ट्रीय कलाकार बनिए, अंतर्राष्ट्रीय लेखक बनिए, अंतर्राष्ट्रीय कवि बनिए और आगे बढ़े।
संदेश है। जी। जी।
अपने जो अंदर शौक है उनको लेके दबाओ मत, उनको लेके आगे बढ़ो और आगे बढ़ते जाओ।
तो डॉक्टर वीना विज उदित जी, आपसे बात करके मन मुदित हो गया और रचना कार्यक्रम का फलक भी सूर्य की भांति प्रकाशमान हो गया। तो आज की इस यादगार गुफ्तगू को यही विराम देती हूँ और आपसे अलविदा लेती हूँ आप ही की लिखी रचना वो लम्हे की कुछ पंक्तियों के साथ। ज़िंदगी से कुछ लम्हे चुरा कर लॉकर में सहेजती रही, फुर्सत से खर्चूंगी किसी रोज़, बस यही सोचती रही, उधड़ती रही जेब, करती रही भरपाई, एक दिन फुर्सत जो मैंने पाई। तो फिर मिलेंगे किसी मोड़ पर, तब तक के लिए सस्नेह नमस्कार।